Hello students, project attribute नामक चैप्टर को क्लोज करने के लिए मैं आपके सामने लेके आया हूँ Project Closure Criteria नाम का एट्रीब्यूट। यानी कोई भी प्रोजेक्ट हो उसके क्लोजर हम कब मानेंगे, तो उसके क्या क्राइटेरिया है, इस वाले इसमें हम ये चर्चा करेंगे। क्योंकि अपना इस चैप्टर के आखिरी है तो इसलिए इसका नाम भी इसको, इसीलिए हमने Project Closure Criteria को सबसे आखिरी में स्थान दिया है। तो सबसे पहले हमको देखना पड़ता है कि प्रोजेक्ट क्लोज होने के लिए कि जो हमने Deliverables हैं हमारे उन वो कंप्लीट हुए कि नहीं हुए। यानी पहले जैसे प्लानिंग में हमने सोच के रखे थे ये प्रोजेक्ट कंप्लीट होने के बाद ये ये Deliverables हम देंगे, तो ये देखा जाएगा कि वो Deliverables जो है वो पूरे हो गए या नहीं हो गए। दूसरी बात ये देखी जाएगी कि जो हम एक उद्देश्य लेके चले थे कि हमारे प्रोजेक्ट का उद्देश्य क्या है या प्रोजेक्ट का ऑब्जेक्टिव क्या है, तो प्रोजेक्ट क्लोजर के टाइम पे ये जरूर चेक किया जाएगा कि अपना जो हमारे प्रोजेक्ट ने अपना जो इंटेंडेड ऑब्जेक्टिव था उसको अचीव किया या नहीं किया। अगर नहीं किया तो फिर उसमें अगर कुछ कमी है तो उसको थोड़ा सा रिवाइज करना पड़ेगा, और अगर उसने अचीव कर लिया तो ये क्राइटेरिया फुलफिल हो जाएगा, राइट। जो एक और बात जो देखी जाएगी कि ये जो हमारा प्रोजेक्ट Scope के साथ ये कॉप अप कर रहा है कि नहीं कर रहा है। यानी जो प्रोजेक्ट Scope में गिवन थी चीजें कि हमको ये ये चीजें करनी है और ये ये नहीं करना है, अभी कंप्लीशन के टाइम पे हमारा जो है जो जो Scope में लिखा था वो वो काम हुए कि नहीं हुए, प्रोजेक्ट Scope से हटकर तो कोई काम नहीं हुआ, और अगर हटकर हुआ तो उसका वो चेंज जो है वो उसका चेंज अप्रूव हुआ था कि नहीं हुआ था, ये सारी चीजें देखी जाएंगी, तभी जाके हम इसको प्रोजेक्ट को क्लोज माना जाएगा। अब एक चीज है कि क्योंकि इसमें बहुत सारे Stakeholders हमारे Project Management में इन्वॉल्व रहते हैं, तो हमारे प्रोजेक्ट क्लोजर को हमारे सारे Stakeholders अप्रूव कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं, क्या वो सब लोग संतुष्ट हुए या सेटिस्फाइड हुए कि नहीं हुए, उनके एक्सपेक्टेशंस मीट हुए या नहीं हुए। क्योंकि एक्सपेक्टेशंस मीट नहीं हुए होंगे तो फिर वो तो आपका अप्रूव नहीं करेंगे। अगर उनके एक्सपेक्टेशंस मीट हो गए होंगे, क्लाइंट के एक्सपेक्टेशंस मीट हो गए होंगे, तो वो अप्रूव करेगा कि हाँ हमारा प्रोजेक्ट कंप्लीट हो गया। तो ये अप्रूवल एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्राइटेरियन है Project Closure Criteria का, राइट। अब ये चीज और एक और देखना पड़ेगी कि Quality Standards मीट हुए कि नहीं हुए। हमारे जो प्रोजेक्ट Deliverables हैं, जिस क्वालिटी के हमने शुरू में बताया था कि इस क्वालिटी के हम बनेंगे, हम ये Quality Standards को फॉलो करेंगे, ये स्पेसिफिकेशन को हम देखें, वो उस आधार पर बने या नहीं बने। और नहीं बने तो आपको पीछे फिर से जाना पड़ेगा, और बन गए तो ये क्राइटेरियन फुलफिल हो जाएगा।
अब एक चीज और आती है कि जो एक्सेप्टेंस क्राइटेरिया है, वो एक्सेप्टेंस क्राइटेरिया हमारे प्रोजेक्ट ने फुलफिल किया कि नहीं किया, कंप्लीशन ऑफ एक्सेप्टेंस क्राइटेरिया। क्योंकि जो भी प्रोजेक्ट होता है और प्रोजेक्ट के Deliverables होते हैं उसका एक्सेप्टेंस क्राइटेरिया पहले ही बन जाता है, ओके भाई इस प्रकार का बनेगा तो ही हम लेंगे, अदरवाइज नहीं लेंगे। फॉर एग्जांपल अगर हम कंस्ट्रक्शन प्रोजेक्ट ले तो भाई आपका जो स्लैब है, स्लैब बारिश में पानी उसमें से नहीं टपकना चाहिए, ये एक एक्सेप्टेंस क्राइटेरिया होता है। तो एक्सेप्टेंस क्राइटेरिया, ये एक एग्जांपल दिया। इसी तरीके से हर प्रोजेक्ट का, हर प्रोजेक्ट डिलीवरेबल का एक एक्सेप्टेंस क्राइटेरिया होता है, कुछ एक्सेप्टेंस क्राइटेरिया होते हैं, वो फुलफिल हुए कि नहीं हुए, वो कंप्लीट हुए कि नहीं हुए, वो चीज को देखा जाएगा, तब जाके आपका प्रोजेक्ट को कंप्लीट माना जाएगा। Budget compliances, now budget compliances में ये देखा जाएगा कि आपके प्रोजेक्ट के लिए जो अलोकेटेड Budget था, आपके प्रोजेक्ट ने उस Budget से ज्यादा पैसा खर्च किया या उस Budget के मुताबिक पैसा खर्च किया या उससे कम खर्च किया, और अगर कम या ज्यादा किया तो क्यों ऐसा कम या ज्यादा हुआ, उसका पूरा देना पड़ेगा क्लेरिफिकेशन। तो वो क्राइटेरिया भी फुलफिल हुआ कि नहीं हुआ, Budget कंप्लायंसेस फुलफिल हुए कि नहीं हुए, ये देखा जाएगा। ये क्राइटेरियन है, बहुत इंपॉर्टेंट क्राइटेरियन है। नाउ ये भी देखा जाएगा जो हमारा क्वालिटी जो है कि टाइमलाइन जो है, Budget के बाद जो हमारे टाइमलाइन के साथ एडर हुआ कि नहीं हुआ, जो टाइम हमने डिसाइड करके रखा था हमारे प्रोजेक्ट के लिए कि इस इतनी समय सीमा में हमारा प्रोजेक्ट कंप्लीट हो जाएगा, तो ये देखा जाएगा कि वो प्रोजेक्ट ने उसी तय समय सीमा में काम पूरा हुआ कि नहीं हुआ, उससे ज्यादा लगा क्यों लगा, कम लगा तो क्यों लगा, ये सारी चीजें देखी जाएंगी। तो ये आपका जो टाइमलाइन से एडर हुआ कि नहीं हुआ, ये भी चेक किया जाएगा, राइट। रिसोर्स यूटिलाइजेशन देखा जाएगा कि रिसोर्स जो अलोकेट हुए थे, मेन पावर जो अलोकेट हुआ था, मशीनरी जो अलोकेट हुई थी और आपका मटेरियल जो अलोकेट हुआ था, वो आपका यूटिलाइज हुआ कि नहीं हुआ, उससे ज्यादा यूटिलाइज हुआ या उससे कम यूटिलाइज हुआ, ये सारी, ये भी एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्राइटेरियन है आपके क्लोजर के लिए, राइट। अच्छा, सिर्फ प्रोजेक्ट कंप्लीट करना ही काफी नहीं है, प्रोजेक्ट का Documentation वर्क भी कंप्लीट करना जरूरी है। तो Documentation, जितने भी हमारे Documentation थे या जितने भी डॉक्यूमेंट्स प्रिपेयर करने थे प्रोजेक्ट तैयार करने के साथ साथ, वो कंप्लीट हुए कि नहीं हुए, ये एक बहुत ही जरूरी क्राइटेरियन रहेगा, क्योंकि प्रोजेक्ट कंप्लीट होने के बाद सिर्फ डॉक्यूमेंट से ही हम अपने आप को बचा सकते हैं, अदरवाइज नहीं बचा सकते। तो ये जरूर एक, एक क्राइटेरियन देखा जाएगा कि डॉक्यूमेंट्स कंप्लीट हैं या नहीं है, राइट।
लीगल एंड रेगुलेटरी कंप्लायंसेस भी कंप्लीट है कि नहीं। हमने यानी प्रोजेक्ट तो कंप्लीट कर लिया, लेकिन फॉर एग्जांपल जैसे बुधनी रेल प्रोजेक्ट का मैंने आपको किसी वीडियो लेक्चर में एग्जांपल दिया था, तो बुधनी रेल प्रोजेक्ट में समथिंग एक काफी बड़ा जंगल साफ हो रहा था, तो एक रेगुलेटरी कंप्लायंस आया कि आप इस जंगल के बदले में इसे डबल जंगल हमको लगा के दोगे। तो प्रोजेक्ट अगर हमने कंप्लीट कर दिया बुधनी रेल लाइन का, तो उसके बाद ये भी देखा जाएगा कि हमने उससे डबल वाला जंगल प्रिपेयर कर लिया कि नहीं कर लिया। ये एक एग्जाम्पल है। इसी प्रकार से हर प्रोजेक्ट में कुछ न कुछ रेगुलेटरी कंप्लायंसेस रहते हैं, कुछ न कुछ लीगल कंप्लायंसेस रहते हैं, वो हमने पूरे कर लिए कि नहीं कर लिए, अदरवाइज हमारा प्रोजेक्ट कंप्लीट नहीं माना जाएगा। लेसन लर्न डॉक्यूमेंटेड हुए कि नहीं हुए, ये देखा जाएगा। हर प्रोजेक्ट से हम लोग कुछ न कुछ लेसन लर्न करते हैं, वो जो लेसन लर्न करते हैं वो लोगों के साथ ही चले जाते हैं अगर वो Documentation प्रॉपर नहीं हुआ तो। तो जो भी लेसन लर्न किए उनका अगर प्रॉपर Documentation किया जाता है तो हमारे अगले लेक्चर्स के लिए हिस्ट्रिकल रिकॉर्ड का काम करते हैं और हमारे अगले प्रोजेक्ट्स के लिए वो एक नज़ीर बन के आ जाते हैं, एक एग्जाम्पल सेट करते हैं। तो इसलिए उनको Documentation होना बहुत ही जरूरी है। तो लेसन लर्न Documentation हुआ कि नहीं हुआ, ये भी प्रोजेक्ट कंप्लीशन या प्रोजेक्ट क्लोजर का एक पार्ट है। ठीक है। सो स्टूडेंट्स, आप लोगों ने देखा कि प्रोजेक्ट क्लोजर से प्रोजेक्ट कंप्लीट करना ही नहीं होता है। प्रोजेक्ट कंप्लीट करने के साथ साथ हमको Stakeholder का एक्सेप्टेंस, एक्सेप्टेंस क्राइटेरिया मीट करना, लीगल फॉर्मेलिटीज को मीट करना, सारा चीज़ों को Documentation को कंप्लीट करना, ये सब भी इसका एक पार्ट है। सो, आप लोग समझ गए होंगे कि प्रोजेक्ट क्लोजर रिपोर्ट भी क्यों इतनी इंपॉर्टेंट है। सो, आज के लिए इतना ही। मैं अपने अगले लेक्चर में लाऊंगा एक अगला नया चैप्टर जिसका नाम रहेगा हमारा बैलेंसिंग Project Constraints. सो तब तक के लिए थैंक यू वेरी मच।